हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन शुरू करने जा रहे हैं कक्षा 8 की मैथ और इसमें हमारी एक्सरसाइज रहेगी 1.1, जो कि 2023-24 के लिए न्यू सिलेबस जारी किया है आरबीएसई बोर्ड ने। उसके अनुसार ही अपन पूरा सिलेबस कवर करेंगे। तो जो हट गया है वो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जो न्यू सिलेबस है, जो ऑलरेडी आगे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वहाँ से पूरा सिलेबस कवर करने वाले हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं 2023 के लिए है। अब इसमें जो आपकी आ, पुरानी बुक है उसमें 5 नंबर क्वेश्चन है और 7 नंबर क्वेश्चन है, जो कि नई बुक में 1 नंबर और 2 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन इस प्रकार से है कि निम्नलिखित प्रत्येक में गुणन के अंतर्गत उपयोग किए गए गुणधर्म का आपको नाम लिखना है। तो पहला आपको दिखाई दे रहा है माइनस के चार बटे पाँच गुणा एक और फिर एक गुणा माइनस के चार बटे पाँच बराबर वही संख्या आ रही है। अपन जानते हैं, जैसा कि मैं यहाँ पे लिखूं कि a का मल्टीप्लाई मैं 1 के साथ में कर दूं is equal to 1 का मल्टीप्लाई a के साथ में कर दूं और वापस a प्राप्त हो जाए। इस कंडीशन में अपन कहेंगे ये गुणात्मक है और तत्समक है। यहाँ पे 1 क्या होगा, गुणात्मक तत्समक होगा। तो यहाँ पे ये रूल जो उपयोग हो रहा है वो होगा गुणात्मक, ऐसे लिख दो इसको गुणात्मक, गुणात्मक तत्समक, ठीक है। अगर यहाँ पे प्लस होता, अगर ये कंडीशन आ जाती ए प्लस में zero is equal to zero plus में A is equal to A वापस प्राप्त हो जाता, तो यहां से हम लिख देते योज्य तत्समक, ठीक है। अब गुणात्मक तत्समक एक होता है, योज्य तत्समक जीरो होता है। अब किसी भी संख्या में या किसी भी संख्या को एक ऐसी संख्या से मल्टीप्लाई कर दें कि वापस वही संख्या आ जाए, तो जिस संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे वो क्या कहलाएगा, तत्समक कहलाएगा। गुणात्मक, गुणा के गुणा कर रहे हैं तो गुणात्मक हो जाएगा, जोड़ रहे हैं तो योज्य हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा रूल, कौन सा गुणधर्म उपयोग हुआ है, गुणात्मक तत्समक। तो यहाँ पे अपन लिख देंगे गुणात्मक तत्समक। Is that clear, समझ में आया, गुणात्मक तत्समक। इसके बाद में ये आपको दिखाई दे रहा है माइनस के तेरह बटे सत्रह गुणा माइनस के दो बटे सात, इसका क्रम चेंज कर दिया, पहले लिख दिया माइनस के दो बटे सात गुणा में माइनस के तेरह बटे सात, यानी यहाँ पे तो ये यूज हो रहा है कि ए गुणा बी बराबर है बी गुणा ए, तो ये कौन सा होता है, गुणात्मक क्रम विनिमय होता है, क्रम विनिमयता रूल होता है। जैसे यहां से लिखेंगे क्रम विनिमयता, क्रम विनियमितता होती है। ये तो गुणा के लिए है, योग के लिए किस प्रकार से होता है, ए प्लस में बी बराबर बी प्लस में ए होता है। ये योग के लिए क्रम विनियमितता है, क्रम चेंज करना। अब ये गुणात्मक है, गुणा के लिए है, तो यहाँ पे लिख देंगे अपन क्रॉस मल्टीप्लाई है ना, आगे पीछे लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो यहाँ से लिखेंगे क्रम विनियमितता, क्रम विनियमितता रूल है। इसके बाद में इसका तीसरा है माइनस के उन्नीस बटे उनतीस गुणा में उनतीस बटे माइनस के उन्नीस बराबर एक। यहाँ पे एक रिजल्ट कब आ जाता है, ये तत्समक जब हमने पहला किया था तत्समक वाला, वो तत्समक अगर रिजल्ट हमारे पास में आ जाता है तो उस कंडीशन में अपन कहेंगे कि प्रतिलोम, ये गुणात्मक है। जैसे मैं ए को किससे मल्टीप्लाई कर दूं, एक बटा ए से मल्टीप्लाई कर दूं ताकि एक आ जाए, तो यहां से कौन सा रूल उपयोग हुआ है, कौन सा गुणधर्म उपयोग कर रहे हैं अपन, यहां से ये लिखेंगे गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम, ठीक है। तो ये आपके पास में आ जाएगा गुणात्मक प्रतिलोम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा उनतीस से उनतीस कटेगा, माइनस उन्नीस से माइनस उन्नीस कट जाएगा, एक रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे गुणात्मक प्रतिलोम, सॉरी, इज दैट क्लियर, समझ में आया। इसके बाद भी चलते हैं नेक्स्ट और लास्ट ही रहेगा ये क्वेश्चन। बतलाइए कि कौन से गुणधर्म की सहायता से आप एक बटा तीन गुणा छह गुणा चार बटा तीन, जब तीन नंबर आ जाए तो वहां पे मैंने बताया था साहचर्यता होता है, तो ये भी आगे पीछे क्रम चेंज कर दिया के रूप में अभिकलित आप कर सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं A cross B cross C बराबर ए क्रॉस बी और क्रॉस सी, ये रूल कौन सा होता है, ये होता है साहचर्यता रूल, साहचर्य, साहचर्यता गुणधर्म। यहाँ पे कौन सा गुणधर्म उपयोग कर रहे हैं अपन, साहचर्यता गुणधर्म से कह सकते हैं। तो यहाँ पे ये हो जाएगा एक बटा तीन गुणा में छः गुणा में चार बटा तीन बराबर हैं एक बटा तीन गुणा में छः और गुणा में चार बटा तीन, यहाँ पे हो जाएगा चार बटा तीन। तो ये कौन सा हो जाएगा, साहचर्यता, साहचर्यता गुणधर्म, ये रूल उपयोग में हुआ है, ये गुणधर्म का उपयोग किया है। तो इस प्रकार से हमारा पहला चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। ये दो ही क्वेश्चन थे एक्सरसाइज 1.1 में। तो आई होप आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इश्यू नहीं है। इसके बाद में अपन दूसरा चैप्टर शुरू करेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।